हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA history MHI-06 का यूनिट 8 करने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन हैं, किस तरह के टॉपिक्स बनते हैं इस लेसन के बेसिस पे, उन टॉपिक के बेसिस पे क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं और उन क्वेश्चन के बेसिस पे Exam में जो पूछे मान, पूछे जाने वाले क्वेश्चंस होते हैं उनके पैटर्न क्या होंगे, किस तरीके से पूछा जाएगा Exam में क्वेश्चन, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये शॉर्ट वीडियो होने वाली है जिससे आपको इजीली समझ में आए, रफली एक आइडिया मिल जाए कि क्या इन यूनिट के अंदर में पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक्स हैं, आपको एक रफली ऊपर से आइडिया मिल जाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। एक सजेशन रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, अगर आप MA history first year या सेकंड ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, MHI-01 से लेकर 10 तक का कुछ भी सब्जेक्ट है आपके पास, उन सभी की प्लेलिस्ट के अंदर में एक वीडियो है लास्ट 5 ईयर क्वेश्चन पेपर का, जिसके अंदर में लास्ट 5 साल के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाया गया है। उसके मदद से आपका जो syllabus है, जो भी सब्जेक्ट आप प्रिपेयर कर रहे हो, उसका 90% syllabus ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। तो उस वीडियो को जरूर देखें, आपके Exam के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर मैं यूनिट 8 की बात करता हूं तो यूनिट 8 का नाम है उपनिवेशवाद के अंतर्गत सामाजिक मुद्दे। अब उपनिवेशवाद है क्या? देखो, ब्रिटेन के हम क्या बने थे, गुलाम बने हुए थे, उपनिवेश थे, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन, तो हम उपनिवेश थे। तो उसके अंदर में जब कि कौन कौन से सामाजिक मुद्दे रहे, जब हम उस समय गुलामी का काल पीरियड चल रहा था, टाइम पीरियड चल रहा था, तो उस समय कौन कौन से सामाजिक मुद्दे रहे, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले आता है चैप्टर नंबर 28। चैप्टर नंबर 28 की बात करूँ तो उसका नाम है औपनिवेशिक वन नीतियां और आपराधिक जनजातियां। तो यहाँ पे दो टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट आते हैं। सबसे पहला टॉपिक तो यही हो जाता है कि औपनिवेशिक वन नीति क्या है, फॉरेस्ट पॉलिसी क्या है। अब फॉरेस्ट पॉलिसी की जरूरत क्यों पड़ी, फॉरेस्ट पॉलिसी का प्रभाव क्या रहा, इस तरह से क्वेश्चन बनकर आता है। तो रफली एक आइडिया दूं तो जो ये पूरा फॉरेस्ट पॉलिसी जब लागू किया गया, 1800 कुछ का टाइम था, अठारह सौ इक्यावन बावन से लेकर 1860 के बीच का टाइम पीरियड चल रहा था। तो उस समय पे ब्रिटेन कई जगह पे युद्ध में इन्वॉल्व था, ठीक है, युद्ध चल रहा था डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और औद्योगिक क्रांति का भी दौर था एक तरह से, ठीक है। उस टाइम पे क्या हुआ कि ब्रिटेन ने पेड़ों की कटाई करनी शुरू करी भारत से। भारत, भारत गुलाम था तो यहीं से लेके जाना ज़्यादा बेटर समझा उसने, और यहाँ से कटाई करना शुरू किया। तो वनों के अंदर में कौन रहते थे, तो जनजातीय रहते थे, जो अलग अलग ट्राइब्स जो हैं, जाति के लोग, अलग अलग जनजाति के लोग वो रहते थे वनों के अंदर में। तो उनसे आपस में भिड़ंत होने लगी, तो उनको लेकर उन्होंने क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट बनाया, जंगलों को काट सके उसके लिए उन्होंने फॉरेस्ट पॉलिसी बनाई, ठीक है। तो ये क्यों बनाई गई, इसका प्रभाव क्या था, आपराधिक जनजातियां क्या थी, जनजातियां क्या थी, किस तरह से उनको आपराधिक दंड के लिए लाया गया, दंड संहिता लागू किया गया, तो उसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन आता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर हैगा इस यूनिट का, इसको जरूर आप पढ़ें, ठीक है। अगले हम चैप्टर की बात करें तो अगला चैप्टर आता है उपनिवेशवाद में महिलाओं की स्थिति। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उपनिवेशवाद के दौरान में जब उपनिवेश पीरियड चल रहा था पूरा, ठीक है, तो उस समय में पोजीशंस क्या थे महिलाओं की, किस तरह का पावर पोजीशन था, किस तरह की स्थिति थी महिलाओं की, इसके बारे में बात किया जाता है। इसके अंदर में नॉर्मली देखोगे तो चैप्टर नंबर 29 के अंदर में यहाँ पे जो टॉपिक बनता है कि समाज सुधार आंदोलन, महिलाओं का प्रभाव या फिर महिलाओं की स्थिति, ठीक है। जैसे अब ये पूरा जो टाइम पीरियड था वहाँ पे महिलाओं का समाज सुधार के तौर पे भी देखा गया, क्योंकि देखो उपनिवेशवाद वाले टाइम पे कई सारी जो कुरीतियां थी भारत के अंदर में, अंग्रेजों ने उस पर रोक लगाई, जैसे सती प्रथा हो गया, बाल विवाह हो गया, भ्रूण हत्या हो गया। तो भ्रूण हत्या तो अभी भी चलता है, अभी भी धीरे धीरे गवर्नमेंट उस पर पाबंदी लगा ही रही है, ठीक है। तो उस तरह की चीज़ों पर बहुत ज़्यादा अंग्रेजों ने रोक लगाना शुरू किया, एज, मैरिज एज भी उन्होंने तय की, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें किस तरह से उपनिवेश काल के अंदर महिलाओं की स्थिति किस तरह से रही, ठीक है, समान वेतन मजदूरी मिले, ये सारी कई तरह के टॉपिक्स रहे, मुद्दे रहे जो उस टाइम पीरियड पे चल रहे थे उपनिवेशवादी टाइम पीरियड पे। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है कि किस प्रकार की स्थिति रही महिलाओं की उपनिवेशवादी टाइम पे, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा पढ़िएगा रफली, आपको आइडिया मिल जाएगा, आप उसको कर सकते हो, ठीक है। अगला जो चैप्टर है चैप्टर नंबर थर्टी, जिसके अंदर में हम बात करते हैं सामाजिक भेदभाव। सामाजिक भेदभाव क्या होता है, जैसे मतलब किसी चीज को लेकर भेदभाव करना, तो उस समय किस तरह का सामाजिक भेदभाव था। तो नॉर्मली अगर सामाजिक भेदभाव की बात करोगे तो लैंगिक आधार पर, लैंगिक मतलब लड़का लड़की है, ये लड़का है लड़की है, ठीक है, उस आधार पर भेदभाव देखने के लिए मिला। धार्मिक, सामाजिक और आर्थिक आधार पर भेदभाव था, और जाति आधारित भेदभाव देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन बनकर आते हैं टिप्पणी बेसिस बन जाते हैं कि किस तरह से भेदभाव था, सामाजिक भेदभाव को डिस, पूरा डिस्क्राइब कीजिए। तो वहाँ पे आप इन तीनों टॉपिक्स को लेकर आप उसको दिखा सकते हो, बता सकते हो, लैंगिक आधार पर, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक आधार पर, ठीक है, और जाति आधार पर। जाति आधार सबसे इंपॉर्टेंट तौर पर देखते हैं, ठीक है। अगला जो चैप्टर है चैप्टर नंबर इकतीस, इसके अंदर में हम बात करते हैं जन विरोध और सामाजिक संरचनाएं, ठीक है। अब जन विरोध, आपस में किस तरह से जन विरोध हो रहा है, सामाजिक संरचना क्या है, ठीक है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे टोटल तीन से चार टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कुछ टिप्पणी बेसिस भी टॉपिक है। टिप्पणी बेसिस की अगर बात करें तो यहाँ पे आता है सबसे पहले कोल आंदोलन, ठीक है। कोल आंदोलन क्या था, एक टिप्पणी के जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है संथाल विद्रोह, ठीक है, जो जनजातियों का विद्रोह था उसको संथाल विद्रोह के तौर पे कहा जाता है, ठीक है। तो संथाल विद्रोह क्या था, ये एक टिप्पणी बेसिस टॉपिक रहता है, तो इसको भी थोड़ा सा आप पढ़ के जाइए जिससे आपको चीजें समझ में आए। यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन रहता है कि पूर्व औपनिवेशिक समाज की विशेषता, ठीक है, उपनिवेश बनने से पहले पूर्व जो पहले का टाइम पीरियड था उस समय क्या विशेषता रही समाज की, वो एक यहाँ पे टॉपिक दिया हुआ है, तो उसको जरूर पढ़ें, वो भी कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। बट ज़्यादातर चांसेस जो रहते हैं ऊपर के जो मैंने चैप्टर्स बताए जिसको उसमें से क्वेश्चन बनते हैं, इसमें से बनने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे एक क्वेश्चन और रहता है इंपॉर्टेंट इसी चैप्टर के अंदर में, जिसमें बात की जाती है कि उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में जो जन विरोध हो रहा था, ठीक है, लोग जो विरोध करने के लिए उतरे उसकी प्रमुख विशेषता क्या रही, ठीक है, किस तरह की विशेषता रही जहाँ पे जन जो लोग थे उन्होंने विरोध करने लगे, वो विशेषताओं के बारे में यहाँ पे पूछा जाता है, तो आप उसको बता सकते हो थोड़ा सा, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट चैप्टर जो हमारा आएगा थर्टी टू, इसके अंदर में बात किया जा रहा है उपनिवेशवाद के अधीन जनजातियों का अध्ययन, ठीक है। जो उपनिवेशवाद के अंडर में जो जाति थे वो किस प्रकार से थे, क्या थे, उनका अध्ययन करना है, यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली आ जाता है कि जनजातियों पर ब्रिटिश अधिकारियों का विचार, ठीक है, जो भी जनजाति थे, जो ब्रिटिश अधिकारी थे, उनकी क्या आइडियोलॉजी थी, उनको लेकर ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। या फिर जनजातियों का राष्ट्रवादियों का सिद्धांत, जो राष्ट्रवादी जो देश के ही लोग थे उनका क्या सिद्धांत रहा जनजातियों को लेकर, ये एक टॉपिक आ जाता है। तो दो टॉपिक रहते हैं इस वाले चैप्टर के अंदर में, तो इसको भी आप कवर कर सकते हो, जिसमें से पहला टॉपिक जो था ब्रिटिश अधिकारियों वाला, वो थोड़ा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। तो ये पूरा जो आपका MHI-06 है वो हमने कवर कर दिया, और इस वीडियो की मदद से टोटल 8 वीडियो, मतलब 8 यूनिट 8 वीडियो, और हर एक वीडियो के अंदर में हमने रफली आइडिया लगाया कि इस चैप्टर के अंदर में ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमें ये पढ़ना है, ठीक है, और इसके बेसिस पे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर और भी अच्छी वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट करके बताएं किस तरह की वीडियो आपको चल रही चाहिए, कोई और टॉपिक हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा हो, इसमें से अगर कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आया या किसी और टॉपिक पे इसी स्पेशल वीडियो चाहते हो, एक अलग सिंगल वीडियो चाहते हो, तो आप कमेंट करके बता सकते हो, उसके लिए हम वीडियो लेकर आएंगे। तो friends, bye bye, take care, all the best, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.